Hello friends, welcome to EduHub online classes. दोस्तों, इस वीडियो में आपसे संगणक के बारे में, जो computer की वैकेंसी आने वाली है संगणक की, उसके बारे में एकदम डिटेल से बात करूंगा। क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, सबसे बड़ा कंफ्यूजन इसके अंदर रहता है कि क्या क्वालिफिकेशन आपकी इसके अंदर होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये वैकेंसी कब तक आने की संभावना है, इसके ऊपर डिस्कस करूंगा। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखकर ही सब चीज़ों पे एनालिसिस कर पाओगे। देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा, बहुत ही अच्छी वैकेंसी होती है और साथ में ही कंपटीशन कम होता है। कंपटीशन कम होने का रीज़न क्या है? कंपटीशन कम इसलिए होती है क्योंकि इसके अंदर इकोनॉमिक्स और मैथ मांगा जाता है। जब भी कोई वैकेंसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर आती है तो ऑटोमेटिकली आपके पास आपको देखने को मिलेगा कि उसके अंदर कंपटीशन कम है। तो ये जो computer संगणक की वैकेंसी है ये स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर है, इकोनॉमिक्स और मैथ। तो इकोनॉमिक्स और जो मैथ वाले हैं वो ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट कि बीकॉम वाले, तो बीकॉम वाले तो आंख बंद करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और बीकॉम वालों का सिलेबस ही 60% इस एग्ज़ाम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। इकोनॉमिक्स और स्टेट, इकोनॉमिक्स और स्टेट से 60% क्वेश्चन आते हैं। जिसने अभी रिसेंटली बीकॉम की है वो आराम से इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकता है। देखो, इकोनॉमिक्स जिसकी भी अच्छी है और स्टेट, स्टेट एक ऐसा बहुत इजी सा सब्जेक्ट माना जाता है, बीकॉम के किसी भी कैंडिडेट से आप पता कर सकते हो। मैं खुद बीकॉम से हूँ, बीकॉम में स्टेट बहुत इजी सब्जेक्ट है। तो इकोनॉमिक्स और स्टेट के 60% नंबर हैं, 60% क्वेश्चन आएंगे और राजस्थान जीके का आपको 40% भाग देखने को मिलेगा। तो इसलिए बीकॉम वाले फॉर्म भर सकते हैं। बीबीए, जो बीबीए कर रहे हैं उनके पास भी इकोनॉमिक्स और मैथ होती है, वो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या बीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। यस, जो स्टूडेंट बीए कर रहे हैं लेकिन उनके पास इकोनॉमिक्स और मैथ सब्जेक्ट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, पहले ही मैं आपको ये बता रहा हूं कि इसके अंदर कंपटीशन कम होता है, बहुत छटनी होने के बाद लोग इसमें अप्लाई करते हैं और कुछ लोग अप्लाई करने के बाद भी तैयारी नहीं करते हैं क्योंकि इंसान क्या है दोस्तों, किसी भी चीज़ को हासिल कर सकता है जब तक वो अपने माइंड में उसको ना सोच ले। तो देखो दोस्तों, क्या होता है कि आपके माइंड में एक बात ये घूमती है कि मैं इस एग्ज़ाम को क्रैक कर भी लूँगा तो भी मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि मेरे पास ये इकोनॉमिक्स है या नहीं है, स्टेट है या नहीं है, मैथ है या नहीं है, मैं इसके लिए अप्लाई तो कर रहा हूँ। तो इसलिए ये चीज़ पहले से अपने मन में क्लियर रखो। अगर आप बीकॉम बीबीए से हैं तो आपके पास बिल्कुल ये सब्जेक्ट था, नोटिफिकेशन में ये बात क्लियरली लिखी गई है, केवल एक साल भी अगर आपके पास ये सब्जेक्ट थे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बात क्लियर है, आप बिल्कुल अप्लाई करें और आप आराम से इसकी अच्छे से तैयारी करें। बीए भी जो स्टूडेंट है, लेकिन अगर उनके पास इकोनॉमिक्स है, स्टेट है और मैथ सब्जेक्ट था तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अब बात करते हैं नोटिफिकेशन कब तक आएगा। नोटिफिकेशन में देरी क्यों हो रही है? नोटिफिकेशन में देरी इसलिए हो रही है, उसका सबसे बड़ा रीज़न सामने आया है कि अभी जो है चेयरमैन साहब हरिप्रसाद शर्मा जी ने खुद बयान देकर ये बात बताई है कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही कुछ अलाइनमेंट किए गए हैं कुछ प्रॉब्लम आ रही है, जैसे वन टाइम रजिस्ट्रेशन को लेकर फीस क्या रखी जाएगी, तो इन सब चीज़ों को लेकर थोड़ी सी परेशानी है। इन चीज़ों को क्लियर होने के बाद आपके सामने संगणक भर्ती का नोटिफिकेशन, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का नोटिफिकेशन, ये सारे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। मैक्सिमम टाइम बताया गया है कि 30 दिन के अंदर अंदर computer संगणक की भर्ती का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही कम समय बचा है। आप अगर संगणक के अंदर अपनी एक जॉब फिक्स करना चाहते हो, सीधी भर्ती है, कोई टाइपिंग कुछ नहीं करना, सीधा आपको एग्ज़ाम देना है, एग्ज़ाम के बाद सीधा आपका सिलेक्शन होगा। राजस्थान जीके का लेवल बहुत ही इजी रहेगा, 40% बहुत इजी रहेंगे। इकोनॉमिक और स्टेट, इकोनॉमिक और स्टेट के अंदर थोड़ी अच्छी पकड़ है, थोड़ी अच्छी ग्रिप है आपकी, तो आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, नोटिफिकेशन 30 दिन के अंदर आ जाएगा। अपनी तैयारी ऐसी करो जिससे इसमें अपनी एक सीट कंफर्म कर पाओ। Thank you, have a nice day, bye bye.